अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे vaccinator टेस्ट की तैयारी के हवाले से अहम सवालात। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें और कमेंट बॉक्स में अपने राय का इजहार कीजिएगा। दोस्तों, आज बहुत ही आम सवालात हैं, आपने लाजमी ये पूरी वीडियो देखनी है। सवाल नंबर वन है पीसीवी थर्टीन किस बीमारी से हिफाजत के लिए है? दोस्तों, जो पीसीवी थर्टीन वैक्सीन है वो किस बीमारी से हिफाजत के लिए है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है स्ट्रेप्टोकोकस नमूनिया के लिए है। दोस्तों, सवाल नंबर दूसरा है आईपीवी वैक्सीन किस बीमारी से हिफाजत के लिए है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है वो वायरस के लिए है, पोलियो वायरस के लिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, मीज़ल्स किसको रोकने के लिए है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है मीज़ल के वायरस को रोकने के लिए है। क्वेश्चन नंबर चार है, मीज़ल किस बीमारी से हिफाजत के लिए है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है खसरे की बीमारी से को रोकने के लिए है। क्वेश्चन नंबर पाँच, T C V typhoid conjugate vaccine किसको रोकने के लिए है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है बैक्टीरिया को, जो टाइफाइड के बैक्टीरिया है उसको बढ़ने से रोकती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, टीसीवी वैक्सीन किस बीमारी से हिफाजत के लिए है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है टाइफाइड मुद्दे के बुखार को रोकने के लिए ये वैक्सीन लगाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सात है, टीटी वैक्सीन किसको रोकने के लिए है? जवाब, इसका दुरुस्त जवाब जो है तनाव तशनस, जो झटकों की बीमारी है और तुम्हें उसको रोकने के लिए ये वैक्सीन लगाई जाती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, बीसीजी वैक्सीन कितनी उम्र तक लगाई जाती है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है पैदाइश से लेकर एक साल की उम्र तक ये वैक्सीन जो है लगाई जा सकती है। बीसीजी वैक्सीन का कितना डोज दिया जाता है? तो दोस्तों, ये बहुत ही आम सवाल है कि बीसी वैक्सीन का जो डोज है वो कितना दिया जाता है बच्चे को। दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है zero point zero five C C दिया जाता है। इसको हम एम एल में भी काउंट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, बीसीजी वैक्सीन कैसे लगाई जाती है? दोस्तों, ये भी बहुत ही आम सवाल है कि बीसीजी की वैक्सीन किस तरह लगाई जा सकती है। तो दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है इंट्राडर्मल है, जो कि 10 से 15 डिग्री तक लगाई जा सकती है। दोस्तों, ये खाल के अंदर लगती हैं। ये बहुत ही आम सवाल है, ये टेस्ट में आ सकता है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विटामिन ए की कमी कौन सी बीमारी का सबब बनती है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है जुल्द की खुश्की और रात के अंधेपन का सबब बनती है। क्वेश्चन नंबर बारह है, विटामिन ए कहाँ महफूज होता है? दोस्तों, ये पूछ रहा है कि विटामिन ए जो है बॉडी के अंदर कहाँ पर महफूज होता है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है विटामिन ए जिगर में एस्टर के तौर पर महफूज होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, विटामिन ए का भरपूर ज़रिया। दोस्तों, ये ये भी बहुत आम सवाल है कि विटामिन ए जो का भरपूर ज़रिया जो कहाँ से हासिल होती है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब के अंडे से, अंडे खाने से विटामिन ए मिलती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, विटामिन ए कहाँ पाया जाता है? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है मोस्टली जो है डेयरी मसनूआत में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, विटामिन बी टू का दूसरा नाम क्या है? दोस्तों, ये इसका दुरुस्त जवाब जो है राइबोफ्लेविन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस एक माहिर आसार कदीमा ने इब्तिदाई तौर पर मोहनजोदड़ो का मकाम दरियाफ़्त किया, वादी सिंध की तहज़ीब को भी दरियाफ़्त किया? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है राखल दास बनर्जी है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वादी सिंध के लोगों का बुनियादी पेशा क्या था? दोस्तों, सिंध का जो, वादी सिंध का जो बहुत पुराना जो एक पेशा था वो ज़राअत था, जो आज भी उसको वो भी चलता आ रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, वादी सिंध की तहज़ीब को आर्य तहज़ीब के नाम से जाना जाता है क्योंकि उनके सबूत। तो इसका दुरुस्त जवाब जो है स्क्रिप्ट सबूत है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वादी सिंध के लोगों को कौन सी देहात मालूम नहीं थी? तो ये बहुत ही अहम सवाल है कि कौन सी जो देहात वो मालूम नहीं थी, ये है लोहा। क्वेश्चन नंबर बीस है, जगत उस्ताद से क्या मुराद है? दोस्तों, जगत उस्ताद जो है वो एक कारीगर था, तो दुरुस्त जवाब जो है कारीगर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, यहूदियों की पाक किताब कौन सी है? दोस्तों, ये भी एक आम सवाल है, ये nts टेस्ट के अंदर आ सकता है। तो इसका दुरुस्त जवाब जो है तौरीत है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, आन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाज़िल हुई थी? दोस्तों, इसका दुरुस्त जवाब जो है इंजील है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, तौरीत किस नबी पर नाज़िल हुई थी? तो इसका दुरुस्त जवाब जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई थी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सबसे तवील आयत कुरान मजीद की कौन सी है? तो कुरान मजीद की सबसे तवील जो आयत है, जो बड़ी आयत है, वो आयतुल कुर्सी है।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, सबसे छोटी सूरत कौन सी है? दोस्तों, कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत सूरत कौसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, IQ का है, What come next in series. Series के अंदर नेक्स्ट जो है वो कौन सा वर्ड आएगा? तो इसका दूसरा जवाब जो है थर्टी फोर है। What come next in series. दोस्तों, इस सीरीज़ में जो है नेक्स्ट जो है कौन सा आएगा? तो दोस्तों ये दो, एक में तेईस आएगा और बत्तीस आएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, What come next in series. इस सीरीज़ में जो नेक्स्ट वर्ड है वो कौन से आएंगे? तो दोस्तों इसका दुरुस्त जवाब जो है पैंतीस, एक में पैंतीस आएगा और एक में फिफ्टीन पंद्रह आएगा। What come next in series. दोस्तों ये IQ का बहुत ही आम सवाल है, नेक्स्ट जो सीरीज़ में कौन सा आएगा? तो दो आएगा नेक्स्ट सीरीज़ में। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, What come next in series. दोस्तों इस सीरीज़ में ये बहुत ही आम सवाल है कि जो सीरीज़ में नेक्स्ट जो है कौन सा आएगा? तो चार सौ बत्तीस आएगा नेक्स्ट सीरीज़ में। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले लाइक सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में अपने राय का इजहार कीजिएगा। Thank you for watching VPAK Media channel. इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। तो आपको मज़ीद भी nts vaccinator के हवाले से और भी टेस्ट के हवाले से अच्छी सी तैयारी करवाएंगे ताकि आप एक्सपर्ट लेवल के जो टेस्ट है उसमें नंबर्स एक्सपर्ट लेवल के लिए। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ एक नई टॉपिक के साथ। जज़ाकुमुल्लाह।